Hello everyone, I welcome you all to I G tutorials. तो आज के सेशन में अपन देखेंगे geometry for SSC CGL part 32 को। तो पार्ट 32 में भी अपन डिस्कस करने वाले हैं parallelogram के बारे में। पिछले सेशन में भी यानी कि पार्ट 31 में भी parallelogram को देखे थे, parallelogram का डेफिनेशन देखे थे, एंगल प्रॉपर्टी और डायगोनल प्रॉपर्टी के देखे थे। आज के इस सेशन में अपन पेरीमीटर प्रॉपर्टीज और एरिया प्रॉपर्टी को देखेंगे। तो जो लोग भी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि पार्ट 1 से देखना शुरू करें, क्योंकि geometry बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है SSC CGL के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक भी कंसेप्ट को आप मिस ना करें, इसलिए पार्ट 1 से देखें। जो लोग इसको फॉलो करते आ रहे हैं तो पार्ट 32 को आप फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए without any further ado let's get started. तो एरिया प्रॉपर्टी क्या कहता है, किसी भी parallelogram यानी कि समानांतर चतुर्भुज का जो एरिया होता है वो बेस इनटू हाइट होता है। इसको दो तरह से अपन बोल सकते हैं कि बेस इनटू हाइट क्यों होता है। जैसे कि देखिए इस वाले केस में ट्रेपीज जो parallelogram ए बी सी डी है, हम यहाँ से ए पॉइंट से आपको सी पर एक परपेंडिकुलर डाल रहे हैं, ओके, यहाँ पे एक परपेंडिकुलर डाल दिए। सिमिलरली सी से अपन ए बी पे एक परपेंडिकुलर डाल दिए, ओके। तो अब देखिए जो parallelogram है, parallelogram क्या है, दो ट्रायंगल से बनेगा, triangle ADC, triangle ADC plus triangle ABC, दो ट्रायंगल में हम अपन इसको डिवाइड कर दिए। अब देखिए parallelogram का एरिया निकालना है तो एरिया क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल एडीसी। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल एडीसी क्या होगा, हाफ इंटू बेस क्या होगा, ट्रायंगल एडीसी का बेस क्या है, डीसी इंटू हाइट क्या है, ए, ए ई और सी एफ दोनों हम लोगों ने हाइट डाला, तो दोनों का हाइट तो आपस में बराबर ही होगा क्योंकि A B parallel to D C है। तो यदि ए ई एच है तो सी ई भी एच होगा, तो half into D C into H plus half into triangle A B C में बेस क्या होगा, ए बी बेस होगा, यहाँ भी आपको हाइट एच हो जाएगा। अब देखिए, अब यहाँ से बोल सकते हैं यदि आप हाफ कॉमन लेंगे और एच कॉमन लेते हैं तो आपको क्या आएगा, ए बी प्लस डी सी आएगा। अब आपको पता है कि A B is equal to D C होता है, तो ए बी प्लस डी सी को आप टू ए बी बोल सकते हैं। तो एरिया क्या हो जाएगा, one by two into H into two A B ले लीजिए, दो से दो आपका कैंसिल आउट हो गया, मतलब एरिया ऑफ parallelogram क्या आया, ए बी इंटू एच। और ए बी क्या है आपका, बेस है, बेस इंटू हाइट ही एरिया होता है parallelogram का। या दूसरे मेथड से आप इसको कैसे बोल सकते हैं, दूसरे मेथड से ऐसे बोलिए आप कि जो आपका ए ई है, सेम ए ई के पर पैरेलल जो है, ए ई के पैरेलल एक आप यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कीजिए, तो जो ए वाला एरिया है, जो ट्रायंगल ए डी ई था, उसी ट्रायंगल को अपन राइट में शिफ्ट कर दिया, उसी ट्रायंगल को अपन राइट में शिफ्ट कर दिया। तो अब ए क्या होगा, ए बी, और इसको अपन मान लेते हैं ओ है, तो जो अब आपका शेप बनेगा ए बी ओ ई, वो क्या हो जाएगा आपका, रेक्टेंगल हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपका, रेक्टेंगल। और रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, रेक्टेंगल का एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ। लेंथ क्या आप, आपको यहाँ पे आएगा ओ ई इंटू ब्रेड्थ क्या है, ए ई है। अब देखिए जो लेंथ डी ई था उतना ही लेंथ आपने सी ओ को आगे बढ़ाया, इसका मतलब जो ओ ई का लेंथ होगा वो आपको आइदर ए बी के लेंथ के बराबर हो जाएगा। यदि इस रेक्टेंगल में यदि आप देखेंगे तो इस रेक्टेंगल में आपको ई ओ क्या हो जाएगा, ओ ई क्या हो जाएगा, ए बी के लेंथ के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से आप बोल सकते हैं ए बी इंटू ए ई क्या है आपका, हाइट लिया है, तो यहाँ से भी आप एरिया बोल सकते हैं क्या, बेस इंटू हाइट हुआ है आपका एरिया। तो parallelogram का एरिया बेस इंटू हाइट होता है। सिमिलरली यदि एक चीज आप और गौर करेंगे तो वो चीज क्या होगा, यदि इसी ट्रायंगल में अपन बोले कि सपोज आप क्या कर रहे हैं, एडी या बीओ को बेस ले रहे हैं, एडी या बीओ को बेस ले रहे हैं, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर डालेंगे इस तरह से, तो आपको इस केस में हाइट जो होगा एच वन ए वाला पार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे बेस क्या हो जाएगा आपको, बीडी होगा। यहाँ पे यदि आपने हाइट डाला परपेंडिकुलर तो बीसी आपको बेस हो जाएगा, या आपको इसी केस में एडी बेस होगा इंटू हाइट आपने एच वन लिया है। तो किसी भी साइड से लीजिए बेस इंटू हाइट आएगा। तो यदि आप ऐसे ले रहे हैं, एई को हाइट ले रहे हैं, तो बेस आपका आइदर सी डी होगा या ए बी होगा। यदि आप हाइट इसको ले रहे हैं तो इस केस में आपका बेस क्या होगा, आइदर बी सी होगा या ए डी होगा। कैसे भी कीजिए हमेशा एरिया क्या होता है, बेस इंटू हाइट ही होता है। इसको अच्छे से समझना आपको जरूरी था। यदि आप यहाँ पे पेरीमीटर की बात बोले कि पेरीमीटर क्या होता है, पेरीमीटर क्या होता है आपको बाउंड्री लाइन वाला जो लेंथ होता है वो। अब ए बी को अपन ए ले लिए या एक्स ले लिए तो ए बी एक्स होगा, ए वाई होगा, तो आपको ए बी वाई होगा। तो पेरीमीटर क्या हो जाएगा, two x plus two y. ये तो बहुत ईजी था। तो ये था एरिया प्रॉपर्टी। अब एरिया प्रॉपर्टी से जितने भी रिलेटेड क्वेश्चंस है अपन एक एक करके देखेंगे अच्छे लेवल के क्वेश्चन को। तो चलिए आज के सेशन का पहला क्वेश्चन, यानी कि पिछले सेशन में अपन सात क्वेश्चन देखे थे parallelogram का, तो आज आठवां क्वेश्चन देखेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in a parallelogram A B C D length of A B is 15। तो चलिए लेंथ ऑफ ए बी 15 सेंटीमीटर दिया गया है, and the internal angle D And the internal angle D आपको दिया गया है 135 डिग्री। तो इस वाले में तो ये 90 से कम होगा, तो इसको अपन रिवर्स कर देते हैं, नेमिंग कन्वेंशन थोड़ा चेंज करते हैं। तो अपन यहाँ से लिए, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है कि D जो एंगल D है वो 135 डिग्री दिया है। यदि A start कर रहे थे यहाँ से तो A वाला D आ रहा था, तो D तो 90 से छोटा आ रहा था, तो इस केस में आपको A यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा। AB का लेंथ आपको 15 सेंटीमीटर दिया गया है और एंगल D 135 degree दिया गया है। Okay, 135 degree. Find length of side BC, मतलब कि आपसे BC का लेंथ पूछा गया है। Okay, that the area of parallelogram is equal to 1000 centimetre square. ये पूरे एरिया जो है parallelogram का 1000 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है। और किसी भी parallelogram को एरिया निकालने के लिए आपको बेस और हाइट की जरूरत पड़ती है। ओके, बेस और आपको हाइट की जरूरत पड़ने वाली है। अब आगे कैसे अपन हाइट निकालेंगे और बेस आपको निकालना है तो उसको देखते हैं। तो हाइट के लिए अपन सपोज यहाँ से B से क्या करते हैं, B से AD पे एक परपेंडिकुलर डाल देते हैं। सपोज BE एक परपेंडिकुलर डाले। ओके, अब देखिए यहाँ पे मैंने बताया था कि parallelogram में किसी भी दो कंसेक्यूटिव एंगल का सम 180 डिग्री होता है। तो A और D को देखेंगे, D 135 degree दिया गया है, तो A आपका कितना हो जाएगा, 45 डिग्री हो जाएगा। ओके, अब ट्रायंगल ए बी ई में कॉन्सेंट्रेट कीजिए। ट्रायंगल ए बी, ए बी ई में ए यदि 45 डिग्री है, टेन थीटा लगाएंगे, टेन थीटा यदि आप लगाएंगे तो आपको बेस पता नहीं है, साइन थीटा लगाइए, साइन थीटा यदि लगाएंगे तो इसको अपन एच ले लेते हैं। तो वैसे भी पता है कि 45 ए 90 है तो ए 45 डिग्री होता है। 45, 45 और 90 डिग्री के केस में आपका क्या होता है, one is to one is to root two के रेशियो में बेस परपेंडिकुलर और हाइपोटेनिस होता है। यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है तो चलिए एक बार लिख के ही मैं बता देता हूं। साइन 45 डिग्री बराबर क्या होगा, परपेंडिकुलर आपको बी है और हाइपोटेनिस क्या है, 15 दिया गया है। साइन 45 डिग्री आपको कितना होता है, वन बाई रूट टू, तो बीई का वैल्यू आपको 15 बाई रूट टू आ गया। तो आपको एच पता चल गया 15 बाई रूट टू और एरिया दिया गया है, और इस केस में बेस क्या हो जाएगा, एडी होगा और वही लेंथ आपको बराबर हो जाएगा बीसी का। तो एरिया आपको दिया गया है, क्या एरिया आपको होता है, बेस इंटू हाइट के बराबर होता है, और एरिया यही एरिया आपको 1000 दिया गया है। तो बेस निकालना है तो बेस इंटू हाइट कितना आया है, 15 by root two is equal to thousand आया। ओके, अब देखिए 5 से इसको काटेंगे, पांच तिहाई पंद्रह, इसको 200 टाइम्स, मतलब कि बेस क्या होगा, आइदर बीसी होगा या एडी होगा, दोनों का लेंथ तो बराबर ही हो जाएगा। ए कितना आएगा, 200 रूट टू बाई थ्री आ जाएगा।
ओके, हंड्रेड बाई थ्री कितना होता है, thirty three point three three, two hundred by three कितना हो जाएगा, sixty point, sixty six point six seven into root two का वैल्यू रखिए वन पॉइंट फोर वन फोर। अब इस तरह से देखिए कि आपका आंसर कौन सा आ रहा है इस केस में। यदि आप ऐसे गुना नहीं करें तो एक और इजी करने के लिए आप ऐसे बोल सकते हैं कि B C is equal to root two का वैल्यू रखिए टू हंड्रेड इंटू रूट टू का वैल्यू रखिए one point four one four by three, चौदह सौ चौदह गुना दो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस सौ अट्ठाईस, two eighty two point eight आ जाएगा बाई थ्री। ये थोड़ा सा इजी कैलकुलेशन आपको देगा, इसको कैंसिल कीजिए, तीन नमा सत्ताईस एक, तीन चौका बारह, अब आपको आठ बच गया, तीन दूना छः, दो तीन छह अठारह, मतलब ninety four point two six के करीब। अब देखिए आंसर कौन आपका मैच कर रहा है, 94 से तो स्टार्ट हो रहा है आपको option B. So option B will be our right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ को देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्या बोल रहा है, in a parallelogram A B C D, O is a point inside the parallelogram, B O is the angle bisector of angle B. अब क्या बोला है, बी ओ जो है angle bisector of angle B है, okay. C O is the angle bisector of angle C, C O is the angle bisector of angle C दिया गया है, ओके। अब देखिए find the length of B O and C O, B O और सी ओ का आपसे लेंथ पूछा गया है। The length of B C is equal to ten, A आपको टेन दिया गया है, चलिए, और एंगल ए जो है आपको सिक्सटी डिग्री दिया गया है, ए वाला एंगल सिक्सटी डिग्री दिया गया है। Sum of any two consecutive angles in a parallelogram कितना होता है, वन एटी डिग्री। तो यदि ए सिक्सटी है तो एंगल बी टोटल में कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी डिग्री। यदि ए सिक्सटी है तो अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, मतलब कि एंगल सी भी सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। अब एंगल बी को आप क्या कर रहे हैं, एंगल बी को बाइसेक्ट कर रहे हैं, तो मतलब कि ए वाला भी एंगल सिक्सटी डिग्री और इतना एंगल भी सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। सिमिलरली सी पॉइंट पे आप एंगल को बाइसेक्ट कर रहे हैं, मतलब कि ए वाला एंगल आपको कितना आ जाएगा, थर्टी डिग्री का आ जाएगा। चलिए अब ट्रायंगल BOC में कंसंट्रेट कीजिए। ट्रायंगल BOC में कंसंट्रेट करेंगे तो एंगल B 60 डिग्री है, एंगल C आपको 30 डिग्री है, तो जो O पे एंगल, एंगल BOC बनेगा, एंगल O कितना हो जाएगा आपको 90 डिग्री का हो जाएगा, ए वाला एंगल आपको 90 डिग्री का हो गया। अब देखिए क्या ट्रायंगल BOC एक राइट एंगल ट्रायंगल बना कि नहीं बना, ऑब्वियसली बना। चलिए 30 60 90 का एंगल है, 30 60 90 का, यदि आपको sine theta cos theta tan theta लगाना है आप लगा सकते हैं। 30 60 90 में क्या होता है, 30 के सामने वाला 1 के रेशियो में, 60 के सामने वाला रूट थ्री के रेशियो में और 90 के सामने वाला 2 के रेशियो में होता है। 90 के सामने वाला यहाँ पे कितना दिया गया है, 10 दिया गया है, मतलब आप 2 को 5 टाइम्स कर रहे हैं तो रूट थ्री को भी 5 टाइम्स करने पे क्या आ जाएगा, 5 रूट थ्री, और 1 को भी 5 टाइम्स करने पे 5 आएगा, मतलब कि 30 के सामने वाला साइड का लेंथ कितना आया, फाइव आया। तो थर्टी के सामने वाला साइड क्या है आपका, बीओ है, तो इसका लेंथ फाइव आया। सिक्सटी के सामने वाला लेंथ कितना आएगा, फाइव रूट थ्री। तो सिक्सटी के सामने वाला ट्रायंगल बीओसी में सिक्सटी के सामने वाला साइड क्या है, ओसी, तो इसका लेंथ कितना आएगा, फाइव रूट थ्री। अब आपसे पूछा क्या गया है, find the length of BO and CO respectively. BO का लेंथ कितना आया आपको, फाइव आया, और सीओ का लेंथ कितना आया आपको, फाइव रूट थ्री आया। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, रेस्पेक्टिवली पूछा गया है, इसका मतलब पहले आपको बीओ का लेंथ देना है, बीओ का लेंथ फाइव और बी सीओ का length five root three. So option B will be our right answer. Just angle property को ही यहाँ पे यूज करना था, क्वेश्चन इजी हो गया है उसको एंगल प्रॉपर्टी के यूज करके। चलिए क्वेश्चन नंबर टेंथ को देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टेंथ आपका अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोला है, in a parallelogram, a parallelogram has an area of 300 metre square and its adjacent sides are 30 metre and 20 metre. चलिए ए 30 ले लेते हैं, ए आपको 20 ले लेते हैं। अब देखिए एरिया ऑफ parallelogram क्या होता है, बेस इंटू हाइट होता है। ओके, बेस इंटू हाइट होता है। तो हाइट के लिए हम लोग क्या किए, इस पॉइंट से यहाँ पे एक परपेंडिकुलर डाल दिए। चलिए इसको नामकरण कर देते हैं ए बी सी डी, और आपने ए से एक परपेंडिकुलर डाला, ए ई डाल दिए। चलिए ए ई जैसे ही आपने डाला, अब क्या हो गया, इसका हाइट अपन एच ले लेते हैं। तो बेस हाइट आपने ए पॉइंट से डाला ए ई, तो बेस क्या हो जाएगा, बेस आपका डीसी हो जाएगा। तो एरिया आपको दिया गया है 300, तो बेस क्या हो जाएगा डीसी। डीसी का लेंथ कितना है 30 into H will be equal to 300 metre square. H का वैल्यू इस तरह से कितना आया, 10 आया। एच का वैल्यू आपको कितना आ गया, 10 मीटर्स आ गया। अब देखिए आपको जो भी चारों के चारों एंगल्स है वो आपको फाइंड आउट करने हैं। अब आप क्या कीजिए, ट्रायंगल एडीई में कॉन्सेंट्रेट कीजिए। वैसे 20 और ए 10 दिया गया है, देख के ही पता चल रहा है। चलिए आपके लिए उतना कंफ्यूज नहीं करते हैं, इस एंगल को अपन थीटा ले लेते हैं, सॉरी यदि इस एंगल को थीटा लेते हैं, साइन थीटा लगाएँगे, साइन थीटा क्या हो जाएगा आपको एई बाई एडी हो जाएगा। तो sine theta is equal to ten by twenty, मतलब कि साइन थीटा का वैल्यू कितना आया वन बाई टू। तो थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा, थर्टी डिग्री आ जाएगा। साइन थीटा यदि आपको हाफ दिया गया है तो थीटा कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री। जैसे ही parallelogram में एक एंगल आपको पता चला, बाकी एंगल निकालना बहुत इजी है। Sum of any two consecutive angle 180 degree. यदि ए थर्टी है तो ए कितना हो जाएगा 150, और ए थर्टी है, डी और सी में देखेंगे तो एंगल सी भी आपको 150 आ जाएगा। अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, मतलब एंगल डी यदि 30 डिग्री है तो एंगल बी भी 30 डिग्री हो गया। चलिए यहाँ से आपको क्या आया, एंगल ए का वैल्यू कितना आया 150 डिग्री, एंगल बी का वैल्यू कितना आया 30 डिग्री, एंगल सी का वैल्यू कितना आया 150 डिग्री, एंगल डी का वैल्यू आपको 30 डिग्री। यही पूछा गया था कि find all the angles of a parallelogram. क्यों? क्योंकि एरिया 300 मीटर स्क्वायर दिया गया था, एडजेसेंट साइड्स आपको 30 एंड 20 मीटर्स दिए गए थे। मेन हमको यहाँ पे हाइट निकालना था। जैसे ही हाइट निकला, एक छोटे वाले ट्रायंगल से एक एंगल का वैल्यू निकला, एक एंगल निकला किसी भी parallelogram में, बाकी का तीन एंगल बहुत इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं आप। चलिए एग्जाम्पल इलेवेंथ को देखते हैं। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल जो है इलेवेंथ क्या बोला है, the base of a parallelogram is thrice its height. यदि आपको इसका हाइट ले लेते हैं, सॉरी, यदि इसका हाइट आप लेते हैं यानी कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस एच लेते हैं, तो बेस क्या दिया गया है, थ्री एच दिया गया है। If the area is 192 centimetre square, find the base and height. बहुत इजी क्वेश्चन है। Base into height is equal to क्या होता है, एरिया होता है। अब आपको बेस पता नहीं है तो ये थ्री एच आया और हाइट एच लिया है, इसका एरिया कितना दिया गया है 192, तो देखिए कितना आ जाएगा three H square is equal to one ninety two. Three से काटिए, तीन छक अठारह, एक तीन चौका बारह, तो एच स्क्वायर आपको 64 आया, तो एच का वैल्यू कितना आ गया 8 आ गया। जैसे ही एच आया, हाइट 8 मीटर्स आ गया, 8 सेंटीमीटर आ गया, तो बेस जो है, बेस आपका क्या है A B is equal to D C, A क्या थ्री एच दिया गया है, मतलब कि आपको इसका आंसर हो जाएगा 24 सेंटीमीटर। और आपसे पूछा ही गया था कि find base and height of this parallelogram. Base हो जाएगा 24 सेंटीमीटर, हाइट आ जाएगा आपको 8 सेंटीमीटर। चलिए एग्जाम्पल ट्वेल्थ को देखते हैं। एग्जाम्पल ट्वेल्थ भी बहुत इजी है। क्या बोला, a parallelogram has sides 12 centimetre and 9 centimetre. इसको अपन 9 ले लिए, इसको 12 ले लिए। If the distance between its shorter side is 8 centimetre, अब बोला है डिस्टेंस बिटवीन शॉर्टर साइड मतलब कि यहाँ से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है शॉर्टर साइड के बीच में, ये आपको 8 सेंटीमीटर दिया गया है। Then find the distance between its longer side, मतलब कि यहाँ से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ये आपसे पूछा गया है। एरिया क्या होता है, बेस इनटू हाइट। यदि ए बी सी डी ले ले अपन इस parallelogram को, तो एरिया क्या हो जाएगा, एरिया होगा बेस इनटू हाइट। यदि ऊपर नीचे वाले इस वाले चीज पे यदि बेस ले, इस वाले पैरेलल, पैरेलल साइड्स को बेस ले, तो यानी कि ए बी इंटू हाइट क्या हो जाएगा, एच ले लेते हैं एच। और सिमिलरली एरिया parallelogram क्या क्या होगा, यदि आप बेस इस ए डी और बी सी को बेस ले रहे हैं तो इस केस में भी तो आपको एरिया ही निकलेगा। तो इस केस में बेस आपका क्या हो जाएगा, ए डी या इसी को आप बी सी बोल सकते हैं, इनटू हाइट क्या दिया गया है, 8 दिया गया है। चलिए अब आपको बोल रहा है कि लॉन्गर साइड के बीच के डिस्टेंस आपको निकालना है। ए बी का वैल्यू आपको कितना है, 12 है। अब आपको इसका डिस्टेंस नहीं पता है तो एच ले लिए। ए डी या बी सी में से किसी एक का डिस्टेंस आप 9 ले लीजिए, क्योंकि दोनों आपको आपस में बराबर है। 9 इंटू, अब इसके बीच का डिस्टेंस कितना है, 8। अब देखिए एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, नौ अट्ठे बहत्तर बटा बारह आ जाएगा। तो एच का वैल्यू इस चीज में आपको इस केस में क्या आ गया, 6 सेंटीमीटर आ गया। क्या, distance between its longer side. देखिए बहुत इजी क्वेश्चन था, दोनों एडजेसेंट साइड्स दिए गए थे। एक केस में आपको शॉर्टर साइड्स के बीच का डिस्टेंस दिया गया था, लॉन्गर साइड के बीच के डिस्टेंस आपको पता है। किसी भी को साइड को आप बेस लेकर के और हाइट उसी रेस्पेक्ट में ले रहे हैं तो दोनों केसेस में आपको एरिया समान होगा और दोनों एरिया को इक्वेट कर दिए तो आपको आ गया height between its longer side. चलिए एग्जाम्पल थर्टीन को देखते हैं। अब एग्जाम्पल थर्टीन क्या बोला है, A B C D is a parallelogram, okay, in which A B is equal to 20 centimetre, A B का लेंथ आपको 20 दिया गया है, B C is equal to 13। अब आप ये मत बोलिए कि बी सी साइड देख के तो बड़ा लग रहा है, जस्ट हम लोग ने एक डायग्राम ड्रॉ किया है। ए बी 20 दिया गया था, बी सी आपको 13 दिया गया है और ए सी का लेंथ 21 दिया गया है, मतलब कि जो ए, ए सी का लेंथ है ये आपको 21 सेंटीमीटर दिया गया है। पूछा क्या गया है, find the area of parallelogram A B C D. अब आपको एरिया निकालना है। एक प्रॉपर्टी मैंने डायगोनल को बता, का बताया था कि एक डायगोनल जो है parallelogram को इक्वल एरिया में बांटता है, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में बांटता है, मतलब कि जो वाला एरिया ट्रायंगल ए बी सी का होगा वही एरिया ट्रायंगल ए सी डी का होगा। अब देखिए ट्रायंगल ए बी सी में यदि आप गौर करेंगे आपको तीनों साइड्स पता है, तीनों साइड्स पता है तो क्या आप एरिया नहीं निकाल सकते हैं? जब तीनों साइड्स पता रहता है तो ट्रायंगल का एरिया अपन निकालते हैं किससे, हेरोन्स फॉर्मूला से निकालते हैं। हेरोन्स फॉर्मूला क्या होता है, under root S into S minus A into S minus B into S minus C. Already triangles में ये वाला फॉर्मूला अपन डिस्कस कर चुके हैं। एस क्या होता है, एस आपका होता है सेमी पेरीमीटर, मतलब कि पेरीमीटर बाई 2 होता है। अब देखिए ए बी सी मतलब 20 प्लस 13 प्लस 21 बाई 2, बीस तेरह तैंतीस और इक्कीस चौवन, चौवन बाई दो कितना आ जाएगा आपको, 27 आ जाएगा। चलिए तो आपको से, सेमी पेरीमीटर यानी कि एस का वैल्यू निकल गया। अब आप यहां से एरिया निकाल सकते हैं। एरिया क्या होता है, एरिया होता है S into S minus A into S minus B into S minus C होता है। एस का वैल्यू आपको 27 आया। चलिए 27 इंटू 27 माइनस 20 कितना आ जाएगा, 7 आ जाएगा। 27 माइनस 13 कितना आ जाएगा, 14 आ जाएगा। 27 माइनस 21 कितना आएगा, 6 आ जाएगा। 27, 7 और 14, 7 और 14 में से एक 7 बाहर ले आए, अंदर कितना बचा, 2 बचा। 2 बच गया इस केस में, और 27 में से एक तीन को बाहर लाए तो तीन बच गया, तो तीन दूना छः और छः अंदर रह गया, तो एक छः को आप बाहर निकाल सकते हैं। तो ए आपको कितना आ जाएगा, छत्री छत्री अठारह, मतलब छः सिक्स थ्री जार एटीन, एटीन सेवन जार अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, मतलब वन ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर आपको एक ट्रायंगल ए बी सी का एरिया आया। तो एरिया ऑफ parallelogram आपको निकालना है। एरिया ऑफ parallelogram यदि आप निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, two into area of triangle, two into area of triangle कितना आ जाएगा ए बी सी का। अब देखिए एरिया ऑफ ट्रायंगल 126 आया तो two into one twenty six which will be equal to 252 centimetre square आपको एरिया ऑफ parallelogram आ गया। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर 252 सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। हालांकि यहाँ पे parallelogram का केवल एक प्रॉपर्टी यूज हुआ है, क्या कि parallelogram में जो है डायगोनल आपको उस parallelogram को दो बराबर भागों में बांटता है। बाकी जो प्रॉपर्टी अपन यूज किए हैं वो ट्रायंगल्स का ही प्रॉपर्टी यूज किए हैं, ट्रायंगल का एरिया वाला प्रॉपर्टी ही यूज किए हैं। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, 252 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब नेक्स्ट एक आपको मैं नोट बताने वाला हूं, जरूर ये इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होता है parallelogram का। क्या बोला है, if P is a point inside a parallelogram, P is a point anywhere inside a parallelogram, कहीं पे भी P एक पॉइंट दिया गया है और उस P से क्या कर रहे हैं, चारों जो आपको वर्टिसेस है उसको मिला रहे हैं। तो इस तरह से आपको टोटल चार ट्रायंगल्स बनेंगे। ए वाला आपको टॉप ट्रायंगल बनेगा, ए आपको बॉटम ट्रायंगल बनेगा, ए आपको लेफ्ट साइड का ट्रायंगल बनेगा और इधर आपको राइट साइड का ट्रायंगल बनेगा। तो उस parallelogram एबीसीडी का कुछ एरिया होगा। तो इसका प्रॉपर्टी क्या होता है कि जो आपको टॉप प्लस बॉटम वाले ट्रायंगल का जो एरिया होगा उसका सम बराबर होगा लेफ्ट प्लस राइट वाले ट्रायंगल के एरिया का सम, और वो आपका बराबर होगा एरिया ऑफ parallelogram का आधा होता है। ये एक प्रॉपर्टी है, बट इस प्रॉपर्टीज को ऐसे ही याद नहीं रखेंगे। कभी होता है कि कुछ प्रॉपर्टी अपन मिस कर जाए, तो इसका बेसिक क्या है, इसका प्रूफ क्या है, इसको प्रूफ करके भी अपन आपको मैं दिखा देता हूं कि क्यों ये चीज ऐसा होता है। तो चलिए देखते हैं इसके प्रूफ को। इसका प्रूफ करने के लिए ए बी सी डी आपने एक parallelogram लिया, पी parallelogram के अंदर में कोई एक पॉइंट ले लिया, वहां से चारों वर्टेक्स को मिला दिया आपने। अब इसका प्रूफ करने के लिए मैंने क्या किया, एक एम एन एक परपेंडिकुलर ले लिया, ए बी और डी सी पे एक परपेंडिकुलर लाइन ले लिया एम एन। अब देखिए एरिया ऑफ parallelogram यदि आप निकालते हैं, area of parallelogram, area of parallelogram क्या हो जाएगा, यदि बेस हम अपन क्या कर रहे हैं, आइदर ए बी को बेस ले रहे हैं या सी डी को बेस ले रहे हैं, तो ए बी इंटू हाइट, चूंकि एम एन क्या है आपको, एम एन आपने हाइट डाला है तो ये तो परपेंडिकुलर है, तो एरिया ऑफ parallelogram क्या हो जाएगा, A B into M N हो जाएगा। चलिए ये तो आपको एरिया ऑफ parallelogram हो गया। अब triangle, triangle A P B and triangle D P C में गौर से देखिए, आपको क्या पता है, बेस पता है, बेस पता है दोनों ट्रायंगल का। अब आपको हाइट भी पता है, तो ये इस केस में ट्रायंगल ए पी बी में हाइट क्या दिया गया है, पी एम, ट्रायंगल डी पी सी में हाइट क्या दिया गया है, पी एन। अब इसका दोनों का हम लोग एरिया निकालते हैं, तो एरिया ट्रायंगल ए पी बी का एरिया क्या हो जाएगा, हाफ इंटू, इस केस में ट्रायंगल ए पी बी के केस में आपको जो आपको बेस है वो क्या है, ए बी इंटू हाइट क्या है आपको, पी एम है। चलिए दूसरे ट्रायंगल के एरिया को सम करते हैं। दूसरे ट्रायंगल के एरिया यानी कि नीचे वाले ट्रायंगल का एरिया वो है क्या, ट्रायंगल डीपीसी। डीपीसी में आपको बेस क्या है, साइड डीसी है, तो हाफ इंटू बेस क्या है, डीसी इंटू हाइट इस केस में क्या है, पीएन आपको हाइट हो गया। ओके, अब यहां से आपको तो पता है कि जो आपको एबीसीडी parallelogram है यानी कि AB is will be equal to DC side के होगा, तो आप क्या कीजिए इस केस से हाफ और एबी और डीसी बराबर है तो एबी को आप बाहर ले लीजिए। चलिए क्योंकि एबी और डीसी तो बराबर है, दोनों बराबर है, तो इसको कॉमन ले लिए, अंदर क्या बच गया, पीएम प्लस पीएन बच गया। चलिए अब देखिए half into AB into PM. अब देखिए पीएन जो आपने परपेंडिकुलर डाला था वो पीएन क्या है आपको, सॉरी पीएन नहीं एमएन जो आपने परपेंडिकुलर डाला था पूरे parallelogram पे, उसको तो अपन ये भी लिख सकते हैं ना कि पीएम प्लस पीएन, तो यहां से आप PM plus PN is equal to MN बोल सकते हैं। तो इस चीज को, इस वाले चीज से पीएम प्लस पीएन को आप क्या बोल सकते हैं, एमएन भी बोल सकते हैं। अब देखिए हाफ इंटू ये आपको क्या आ गया, A B into M N, A B into M N. Equation one में यदि आप गौर करेंगे तो A B into M N क्या है आपको, एरिया ऑफ parallelogram था। A B into M N क्या था, एरिया ऑफ parallelogram. इसीलिए मैंने बोला था कि जो टॉप वाला ट्रायंगल है और जो बॉटम वाला ट्रायंगल है उसका जो एरिया होगा, सिमिलरली यदि आप एरिया ऑफ लेफ्ट वाला ट्रायंगल देखेंगे, लेफ्ट वाले ट्रायंगल के लिए भी क्या आप प्रूफ कर सकते हैं, मैं यहाँ प्रूफ नहीं करूंगा, ये वाला चीज को आप परपेंडिकुलर ले लेंगे, सेम यदि प्रोसेस फॉलो करेंगे वही वो भी चीज आपको सेम रिजल्ट देगा। एरिया ऑफ ट्रायंगल, लेफ्ट वाला ट्रायंगल और राइट वाला ट्रायंगल क्या होगा, टोटल एरिया ऑफ parallelogram का आधा होता है। यही वाला मैंने प्रॉपर्टी आपको बताया था। प्रॉपर्टी याद कर लीजिए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद हो यदि एग्जामिनेशन हॉल में आप भूल गए तो इस तरह से भी इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली कर सकते हैं। हालांकि जब भी parallelogram से एसएससी क्वेश्चन पूछता है तो ये वाला क्वेश्चन, इस प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन पूछने का ज्यादा चांसेस रहता है, क्योंकि एसएससी ऑलरेडी चार से पांच बार इस प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन पूछ चुका है। तो चलिए इस प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं अपन।
अब देखिए एक क्वेश्चन ऑलरेडी एसएससी पूछ चुका है अपने मेंस एग्जामिनेशन में, टायर 2 में पूछा था। ABCD is a parallelogram, P is any point within the parallelogram within it, okay. If area of parallelogram is 20 centimetre, ABCD का जो एरिया है आपको 20 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है। चलिए, then what will be the sum of area of triangle PAB, PAB, okay, इस ट्रायंगल का एरिया और ट्रायंगल पीसीडी का एरिया। चलिए इसका सम पूछा गया है, जस्ट अभी आपने प्रॉपर्टी देखा था, सम क्या हो जाएगा, area of triangle P A B plus triangle PCD क्या होता है, टोटल एरिया का, यानी कि एरिया ऑफ parallelogram का हाफ होता है। तो इसका सम जो होगा वो आपको क्या हो जाएगा, 20 दिया गया था बाई 2, 10 आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन को आप देख के भी आंसर मार्क कर सकते थे कि option A will be our right answer. Suppose आपको एग्जामिनेशन हॉल में ये वाला प्रॉपर्टी याद नहीं है तो जस्ट बेसिक प्रॉपर्टी को भी यूज करके आप इसका आंसर निकाल सकते थे। कैसे, देखिए ट्रायंगल ए पी बी को दोनों को एरिया को सम करना है तो एरिया क्या हो जाएगा, half into base A B into height क्या हो जाएगा, हाइट इस केस में अपन ऐसे हाइट ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा, एम एन अगेन ले लिए तो क्या हो जाएगा, P M plus half into D C into P N हो गया। यहाँ से हाफ चूंकि ए बी डी सी के बराबर है, half A B in common ले लीजिए तो आपको क्या बचा, P M plus P N, P M plus P N आपको एम एन आ गया। अब आपको पता है कि half into A B into M N तो parallelogram का एरिया है, इसका वैल्यू 20 दिया गया है, मतलब कि जो सम हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 10 centimetre square will be our right answer. तो ऐसे भी अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 को देखते हैं। क्वेश्चन 15 क्या बोल रहा है आपको, PQRS is a parallelogram, okay, and O is any point within it. चलिए, if area of parallelogram is 30 centimeter square, area of parallelogram आपको 30 centimeter square दिया गया है, then what will be the sum of the areas of triangle OPS, OPS मतलब लेफ्ट वाला triangle plus OQR right वाला triangle, क्या इसका एरिया का सम होगा। अभी प्रॉपर्टी देखे थे कि सम क्या होता है, लेफ्ट और राइट वाले का या टॉप या बॉटम वाले का टोटल एरिया का आपको हाफ होता है, यानी कि thirty by two which will be equal to 15 centimeter square will be the sum of area of the triangle, triangle OPS and triangle OQR। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। चलिए आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 को देखते हैं अपन।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या बोला, A B C D is a parallelogram, okay, E is the mid point of diagonal B D, B D का मिड पॉइंट आपको ई दिया गया है, D Q is equal to ten centimetre, D B is equal to sixteen, यानी कि डी बी बोलिए या बी डी बोलिए आपको सिक्सटीन सेंटीमीटर दिया गया है। P Q is perpendicular on B D, जो ये वाला चीज पी क्यू दिया गया है वो बी डी पे परपेंडिकुलर है। चलिए बी डी पे परपेंडिकुलर मतलब कि ये भी परपेंडिकुलर आपको ऐसे दिया गया है। चलिए अब बी डी देखिए आपको सिक्सटीन सेंटीमीटर दिया गया था। Find the length of P Q, यानी कि पी क्यू का लेंथ आपसे पूछा गया है। अब एक चीज देखिए, triangle P E B and triangle D E Q में देखिए जो एंगल ई है यहाँ पे नाइन्टी डिग्री है। देखिए यहाँ पे ट्रायंगल में जो है एंगल पी ई बी आपको नाइन्टी डिग्री दिया गया है। सिमिलरली ई पे जो ट्रायंगल डी ई क्यू में क्या बन रहा है, एंगल डी ई क्यू आपको ये भी नाइन्टी डिग्री होगा, क्योंकि ऑपोजिट वर्टेक्स वाला जो एंगल है, दो लाइन जब क्रॉस करता है तो ऑपोजिट वर्टेक्स आपस में क्या होता है, एंगल बराबर होता है। तो यहाँ भी तो दो लाइन क्रॉस कर रहा है तो ये भी नाइन्टी यदि दिया गया है तो ये भी नाइन्टी होगा। ओके, अब आपको ई एक पॉइंट आपको बोला गया था कि E is the mid point of diagonal DB बोला गया है, तो ई यदि मिड पॉइंट है मतलब कि बीडी को दो बराबर भागों में बांटता है। ओके, और डीबी का टोटल लेंथ सिक्सटीन सेंटीमीटर दिया गया है, तो ए लेंथ कितना हो जाएगा एट, और ईबी का लेंथ भी आपको एट हो जाएगा। चलिए अब आगे क्या बोला जा रहा है उस चीज पे गौर करते हैं अपन। ए नाइन्टी डिग्री हुआ, अब देखिए ए साइड और ए वाला साइड, यानी कि साइड जो है पीबी पैरेलल होगा साइड डी क्यू को, क्यों? क्योंकि parallelogram में ए बी पैरेलल डी सी होता है, तो सिमिलरली यहाँ पे पीबी भी पैरेलल किसके हो जाएगा, डी क्यू के पैरेलल हो जाएगा। ओके, जैसे ही यहाँ पे पैरेलल हुआ, दो पैरेलल लाइन के बीच में एक ट्रांसवर्सल आ रहा है, वो ट्रांसवर्सल क्या है आपको, पीबी और डीक्यू पैरेलल लाइंस के बीच में एक ट्रांसवर्सल कौन आ रहा है, ये ट्रांसवर्सल बीडी आ रहा है, मतलब कि जो ए वाला एंगल होगा वही एंगल ए वाला हो जाएगा। यदि इस एंगल को वन ले रहे हैं तो ए वाला एंगल भी वन होगा। ओके, अब देखिए ट्रायंगल में क्या हुआ, दो एंगल्स बराबर हो गए और एक साइड भी बराबर हो गया। दोनों ट्रायंगल में क्या हुआ, दो एंगल बराबर, यानी कि एंगल ई डी, यदि इस ट्रायंगल में देखें ट्रायंगल पी बी में, तो एंगल पी बी ई बराबर आपको किसके हो गया, ट्रायंगल ई डी क्यू के एंगल ई डी क्यू के बराबर हो गया, क्योंकि ये ऑल्टरनेट एंगल बराबर होगा। और एक और केस यहाँ पे क्या बनता है कि साइड जो आपको दिया गया है E B is equal to side E D हो जा रहा है। इस तरह से देखिए दो एंगल और उसके बीच का साइड, मतलब कि ए एस ए से आप बोल सकते हैं कि triangle PEB is congruent to triangle DEQ। हालांकि ये देख के भी सब चीज कर सकते हैं, इतना लिखने की जरूरत नहीं है, देख के ही पता चल रहा है कि triangle PEB is congruent to triangle EDQ होता है। अब देखिए जैसे ही दोनों ट्रायंगल आपको कॉन्ग्रुएंट हो गए, अब एक चीज यहाँ पे गौर कीजिए आप, क्या वो चीज गौर करना है कि DQ का लेंथ आपको 10 दिया गया है, DQ का लेंथ 10 दिया गया है और DE का लेंथ आपको 8 दिया गया है। अब इस केस में आप क्या एक चीज देख सकते हैं कि ए वाला एंगल आपको 90 डिग्री है, ओके, 90 के सामने वाला जो ट्रायंगल अपन अभी कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं ट्रायंगल DEQ में, 90 के सामने वाला साइड का लेंथ आपको 10 दिया गया है और यहाँ पे जो साइड DE नाम दे देते हैं DEQ और साइड DE जो है आपको 8 दिया गया है। तो क्या आप EQ का लेंथ निकाल सकते हैं? EQ क्या हो जाएगा, 90 के सामने वाला, चूंकि ट्रायंगल DEQ एक राइट ट्रायंगल हो गया तो 90 के सामने वाला साइड का स्क्वायर 10 का स्क्वायर माइनस 8 का स्क्वायर, तो EQ का लेंथ आपको कितना आ जाएगा, 6 आ जाएगा। ओके, तो चूंकि दोनों ट्रायंगल आपको कॉन्ग्रुएंट है, यानी कि जो लेंथ आपको EQ का होगा वही लेंथ आपको EP का होगा, यानी कि EP is equal to EQ is equal to 6 centimetre आपको आ गया है। तो आपसे पूछा क्या गया है, PQ, और PQ क्या किसके बराबर है, PE प्लस EQ के बराबर है, यानी कि PQ का लेंथ आपको 12 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। हालांकि मैं आपको बता दूं कि इतना कैलकुलेशन लिखने का जरूरत नहीं था, देख के ही पता चला है ए नाइन्टी तो ए नाइन्टी, ए भी एक राइट एंगल ट्रायंगल है तो ए भी ड्रॉ करने की जरूरत हम लोगों को नहीं थी, ए भी लिखने की जरूरत नहीं थी। क्यों? क्योंकि 10 का स्क्वायर माइनस 8 का स्क्वायर 36 होगा, 36 का अंडर रूट 6 हो जाएगा, ए 6 हुआ, चूंकि दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो ए भी 6 होगा, पी क्यू का लेंथ 12। ये चीज को आप मन में भी कैलकुलेट कर सकते थे एक बार यदि आपने फिगर को ड्रॉ कर लिया, आपको केवल फिगर ड्रॉ करना था, उसके बाद सारे कैलकुलेशन आप मन में ही कर सकते थे। तो चलिए ये था हमारा आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन और ये parallelogram का भी लास्ट सेशन था। नेक्स्ट सेशन में अपन देखेंगे रोम्बस के बारे में, रोम्बस के जितने भी प्रॉपर्टीज होंगे उसके बारे में। तो चलिए आज के सेशन को अपन यहीं क्लोज करते हैं। तो सेशन क्लोज करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है कि यदि आपको मेरे वीडियोज अच्छे लग रहे हैं, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए हेल्पफुल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
चैनल को सब्सक्राइब करने का फ़ायदा ये होगा कि आपको मेरे वीडियो सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब भी कोई नया वीडियो मैं डालूंगा आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप वहां से वीडियो को ईजिली वॉच कर सकते हैं। ओके, वीडियोज अच्छे लगे तो आप लाइक करना मत भूलिएगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। कुछ सुझाव हो या कोई क्वेश्चन का सॉल्यूशन समझ में नहीं आया हो या कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया हो, आप हमको कमेंट बॉक्स के थ्रू पूछ सकते हैं। वैसे आप लोगों के लिए मैंने प्रैक्टिस के लिए मैंने एक फेसबुक ग्रुप बनाया है, उसका नाम है टारगेट SSC CGL 2017 बाय IGT। जितने भी डाउट्स हो किसी भी टॉपिक का, किसी भी सब्जेक्ट का, आप वहां पे आके अपने डाउट्स पोस्ट कर सकते हैं या आप हमसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैं उसको सॉल्यूशन देने की कोशिश जरूर करूंगा। ये नहीं बोल रहा हूं कि आपके हर एक क्वेश्चन का मैं सॉल्यूशन दे ही दूंगा, हो सकता है कुछ क्वेश्चन मेरे से भी सॉल्व ना हो, बट मैं अपनी अपनी तरफ से कोशिश करूंगा आपके सारे डाउट्स को क्लियर कर दूं। वीडियोज अच्छे लगे तो आप अपने फ्रेंड्स के बीच भी शेयर कर सकते हैं, फेसबुक के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, या आप वर्बली बोल करके भी। तो चलिए आज के सेशन को अपन यहीं क्लोज करते हैं। तब तक के लिए कीप प्रैक्टिसिंग, प्रैक्टिस करते रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए। Thanks for watching this video. Bye bye.